Hello everyone, this is Priyanka Jakhar and I welcome you all at Government Job Alert. I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ANGANWADI BHARTI 2024 की। तो जो भी कैंडिडेट आंगनवाड़ी भर्ती का वेट कर रहे हैं उन सब के लिए बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और स्पेशली देख ली मैं कहना चाहूँगी कि जो फीमेल कैंडिडेट हैं, जो फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि आंगनवाड़ी में अब बहुत जल्द बम्पर वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी और यहाँ पे सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकते हैं। तो जब सिर्फ फीमेल कैंडिडेट ही अप्लाई करेंगे तो अपने आप में जो कंपटीशन है वो बहुत कम रहेगा। और इससे भी अच्छी बात ये है कि जो ये रिक्रूटमेंट रहेगी ये डायरेक्टली रहेगी, यानी कि आपको इसके लिए कोई भी एग्ज़ाम नहीं देना होगा, डायरेक्ट मेरिट बेस पे ये रिक्रूटमेंट अब आपको देखने को मिलेगी। तो इसी से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि जो भी कैंडिडेट, स्पेशली जो फीमेल कैंडिडेट जो कि आंगनबाड़ी भर्ती का वेट कर रहे हैं, उन सब के लिए कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो चलिए अब हम डिटेल से देखते हैं कि नंबर ऑफ वैकेंसी क्या रहेगी, एलिजिबिलिटी जो क्राइटेरिया क्या रहेगा और इसके लिए जो एज क्राइटेरिया वगैरह क्या कुछ रहेगा और कैसे आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहले तो देखिए आपकी एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन के बारे में ही हम बात करते हैं। आपने चाहे कोई भी आपके पास एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन हो, चाहे आप टेंथ पास आउट हो, ट्वेल्थ पास आउट हो या फिर ग्रेजुएशन पास आउट हो, सभी कैंडिडेट के लिए, सभी फीमेल कैंडिडेट के लिए इसमें वैकेंसी देखने को मिलती है। यानी कि आंगनबाड़ी में चाहे आपने कोई भी एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन आपके पास क्यों ना हो, आप सभी के लिए अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है। तो सबसे पहले तो देखिए आप यहाँ से देख पाओगे एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन में अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट की हुई है या फिर आपके पास बैचलर डिग्री है, सभी के लिए देखिए यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलती है। तो अब हम देखते हैं कि कौन सी जो जो वैकेंसी है या फिर किस पोस्ट के लिए क्या एजुकेशन क्वालिफ़िकेशन चाहिए। सबसे पहले तो देखिए आंगनबाड़ी में डिफरेंट टाइप्स की पोस्ट देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूँ सुपरवाइज़र की, सुपरवाइज़र के लिए देखिए आपके पास डिग्री होनी मस्ट है, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। और आंगनवाड़ी टीचर, आंगनवाड़ी टीचर में देखिए क्या होगा कि यहाँ पे एनटीटी टीचर की बात की जा रही है कि एनटीटी टीचर की ये वैकेंसी होती है, इसमें आपकी जो हो एनटीटी आपके पास डिग्री होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ वर्कर्स के लिए, देखिए वर्कर्स के लिए टेंथ या ट्वेल्थ पास आउट हो आप, मिनी वर्कर्स के लिए ओनली टेंथ पास आउट और जो हेल्पर के लिए फिफ्थ और एट्थ क्लास की जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा पा रहे हो, चाहे आपने फिफ्थ क्लास से पास आउट हो, एट्थ क्लास पास आउट हो, चाहे आपने ग्रेजुएशन की हो, सभी तरह की वैकेंसी आपको इसमें देखने को मिलेगी, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है स्पेशली फीमेल कैंडिडेट के लिए, क्योंकि यहाँ पे कंपटीशन न के बराबर है।
तो अगर मैं बात करूँ देखिए कि इसके लिए जो एप्लीकेशन जो फ़ीस रहेगी, एप्लीकेशन फ़ीस देखिए यहाँ पे कोई भी किसी तरह की भी फ़ीस नहीं ली जाती है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, जनरल कैटेगरी से हो, एससी कैटेगरी से हो, चाहे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से, सभी कैंडिडेट के लिए जो फ़ीस रहेगी वो ज़ीरो रहेगी, कोई भी किसी भी तरह की फ़ीस नहीं ली जाएगी। देखिए अगर मैं बात करूँ कि एज जो क्राइटेरिया क्या रहेगा, एज क्राइटेरिया देखिए मिनिमम एज आपकी 18 इयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पे आपको 37 देखने को मिलेगी फॉर the general category. हालांकि जो रिजर्व कैटेगरी है या फिर जो जो ऑलरेडी सर्विस में है उन सबको कुछ एज रिलैक्सेशन देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे ये एज रहेगी 45। तो अपने आप में देखिए जो एज है ये भी काफ़ी कह सकते हैं कि जो मैक्सिमम एज है काफ़ी ज़्यादा है और जो भी कैंडिडेट, जो फीमेल कैंडिडेट स्पेशली जो वेट कर रहे हैं वैकेंसी का कि उन्हें मौका मिले, उन सब के लिए काफ़ी अच्छी बात है। अगर मैं बात करूं तो आपके पास देखिए अप्लाई करने के लिए कुछ स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट होने चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ the time ये देखने को मिलता है कि जब भी आंगनवाड़ी की जो रिक्रूटमेंट आती है उसमें काफ़ी फीमेल कैंडिडेट सिर्फ इस वजह से अप्लाई नहीं कर पाती क्योंकि उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं होते हैं। तो आप भी अगर इस भर्ती का वेट कर रहे हो, आपको है कि आप भी इस फॉर्म में अप्लाई करें, आप इसमें पार्टिसिपेट करें, तो सबसे पहले आपके पास ये कुछ डॉक्यूमेंट होने चाहिए, आपके सिग्नेचर होने चाहिए। आप अपने देखिए आपके जो सिग्नेचर है काफ़ी जो जैसे एट पास आउट जो फीमेल कैंडिडेट है, जो काफ़ी जिन्होंने काफ़ी टाइम पहले एट पास आउट की थी, अब उन्होंने उसके बाद अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन कंप्लीट नहीं की है, तो स्पेशली उन कैंडिडेट के लिए देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो अभी मैं आपको बता रही हूँ डॉक्यूमेंट आपके पास बिल्कुल होने चाहिए। ये डॉक्यूमेंट आपको बिल्कुल मस्ट है। अगर आपके पास इसमें से कोई डॉक्यूमेंट अभी नहीं है तो अपने डॉक्यूमेंट जल्दी से जल्दी बनवा लीजिए। तो आपके पास इसके अलावा देखिए आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होने चाहिए, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है, जो भी आपकी जो कह सकते हैं जो मार्कशीट है वो आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ the cases में देखिए जो जो tenth pass out female candidate है या फिर एट्थ पास आउट कैंडिडेट है वो अपनी जो मार्कशीट है वो इधर उधर गुम कर देते हैं। तो आप अपनी जो भी मार्कशीट है अपने पास संभाल के रखिएगा, क्योंकि आप इसके बिना अप्लाई नहीं कर पाओगे। इसके अलावा आपके पास देखिए आपके पास डोमोसाइल होना चाहिए और जिस भी कैटेगरी के अंदर आप अप्लाई करोगे, जिस भी रिजर्व कैटेगरी में आप अप्लाई करोगे तो आपके पास उस रिजर्व कैटेगरी का जो सर्टिफिकेट है वो बिल्कुल मस्ट है। तो ये तो मैंने देखिए डॉक्यूमेंट्स की बात की। अब देखते हैं कि जो नंबर ऑफ वैकेंसी है वो आपको किस किस तरह से कितनी कितनी देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ से आप देख पाओगे कि नंबर ऑफ पोस्ट आप यहाँ से अंदाज़ा लगा पाओगे कितनी ज़्यादा है। जो सुपरवाइज़र की पोस्ट है सेवन थाउजेंड प्लस रहेगी। टीचिंग की पोस्ट जैसे एनटीटी की मैं बात कर रही हूँ, एनटीटी की फोर थाउजेंड प्लस रहेगी, वर्कर्स की थर्टीन थाउजेंड प्लस रहेगी, मिनी वर्कर्स की नाइन थाउजेंड प्लस और हेल्पर की ट्वेंटी वन थाउजेंड प्लस। तो देखिए ये जो वैकेंसी है ये वैकेंसी अप्रूव्ड हुई है ऑल ओवर इंडिया के लिए, यानी कि पूरे इंडिया में ये जो वैकेंसी है ये फिल की जाएगी।
अब मेन बात आती है कि पंजाब में आपको कितनी वैकेंसी देखने को मिलेगी और इनमें से अभी कौन सी वैकेंसी है जो अभी जस्ट लेटेस्ट में आपको देखने को मिलेगी। तो इसमें से देखिए ये जो तीन वैकेंसी है ये आपको जस्ट अभी देखने को मिलेगी, यानी कि वर्कर्स, मिनी वर्कर्स और हेल्पर की पोस्ट, ये तीनों पोस्ट आप आपको देखने को मिलेगी। और अगर मैं बात करूँ कि नंबर ऑफ वैकेंसी, क्योंकि ये पूरे इंडिया से अप्रूव्ड हुई है, तो इसमें से देखिए अप्रोक्सीमेट जो फाइव थाउजेंड प्लस वैकेंसी जो है आपको अभी कुछ टाइम में ही देखने को मिलेगी। क्योंकि देखिए माननीय जो जो मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने ऑलरेडी अनाउंसमेंट कर दी है कि जैसे ही इलेक्शन जो है ये फिनिश होंगे, जैसे ही इलेक्शन ओवर होंगे, उसके बाद बहुत जल्द आंगनवाड़ी में बम्पर वैकेंसी जारी की जाएगी। तो इसमें से ये जो थ्री जो वैकेंसी है इसका जो नोटिफिकेशन है आपको जैसे ही इलेक्शन फिनिश होंगे उसके बाद आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, यानी कि आपको जून में जून में आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है सभी फीमेल कैंडिडेट के लिए। जो भी डॉक्यूमेंट आपको मैंने बताए वो डॉक्यूमेंट आप अपने अगर आपके पास नहीं है तो उसे प्रिपेयर करवा लीजिए, क्योंकि आपको ऐसा मौका फिर नहीं मिलेगा। क्योंकि ये जो रिक्रूटमेंट रहेगी ये डायरेक्ट मेरिट बेस्ड रिक्रूटमेंट रहेगी। जो भी आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, बस आपकी जो भी एजुकेशन क्वालिफिकेशन पे बेस पे आप अप्लाई करोगे उसी के बिहाफ पे आपकी मेरिट प्रिपेयर की जाएगी और एट the end उसी के बिहाफ पे आपका सिलेक्शन होगा, यानी कि कोई भी किसी भी तरह का आपको एग्ज़ाम देना नहीं होगा इसके लिए। तो इसी से देखिए कहीं ना कहीं कंपटीशन भी कम है, आपको किसी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी ही नहीं करनी है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि आप इसके लिए अप्लाई कैसे करोगी, कौन सी वेबसाइट है जहां से आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। तो ये देखिए ये है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, जो वुमेन चाइल्ड डेवलपमेंट जो वेबसाइट है ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको इसी वेबसाइट से इसके लिए फॉर्म अप्लाई करना है और बहुत जल्द देखिए आपको यहाँ पे न्यू नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और जैसे ही यहाँ पे नोटिफिकेशन अपडेट कर दिया जाएगा आपके साथ इसी चैनल पे जो अपडेट है वो शेयर की जाएगी। और एक और बात मैं कहना चाहूँगी कि देखिए इस चैनल पे जो मोस्ट ऑफ the जो सब्सक्राइबर है वो वुमेन कैंडिडेट है और स्पेशली देखिए जो टीचिंग काडर से रिलेटेड फीमेल्स कैंडिडेट है। तो मैं उन सभी से कहना चाहूँगी कि ऑब्वियस है, अच्छी बात है आप अपनी टीचिंग एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपका सिलेक्शन भी हो, बट फिर भी आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कल को अगर कुछ आपको लगे कि आपकी कोई डिफ़िकल्टीज़ है, आपका कोई सिलेक्शन में थोड़ी सी भी दिक्कत रहे, तो एटलीस्ट आप अपनी एक जॉब बिल्कुल सिक्योर कर लोगे, बिल्कुल आपकी इंश्योर इसमें जॉब लगेगी, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्ट मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगा। तो आप सभी के लिए ये है कि आप इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें, स्पेशली फीमेल कैंडिडेट इसके लिए ज़रूर अप्लाई करें करें बिल्कुल।
बाकी देखिए इसके रिगार्डिंग जो भी ऑफिशियल अपडेट आएगी वो अपडेट बहुत जल्द आपके साथ शेयर की जाएगी। नोटिफिकेशन आपको इसका जून तक देखने को मिलेगा। जून मैक्स टू मैक्स देखिए इसके लिए जून एंड तक आपको वेट करना होगा। जून में इसका नोटिफिकेशन बिल्कुल देखने को मिलेगा। जैसे ही इसके रिगार्डिंग आगे कोई भी अपडेट आएगी वो अपडेट भी आपके साथ इसी चैनल पे शेयर की जाएगी। इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से टेलीग्राम चैनल पे भी जरूर जुड़े। Wish you all the best. Thank you.